आर्थिक तंगी के चलती कैंसर पेड़ित ने फासी लगाकर की आत्माहत्या मौदहा हमीरपुर काफी समय से गले के कैंसर का इलाज करा रहे गरीब किसान ने आर्थिक तंगी के चलती कुए की जगत में फासी लगाकर आत्माहत्या कर लिए सूचना पर पहुँची थाना पुलिस ने मृतक केशाओ का पंच नामा भरकर पोस्ट मारिटम के लिए भेज दिया और आगे की कारवाही शुरू कर दी बिबार थाना छेत्र के ग्राम पटवारा पाटनपुर निवासी नरेश प्रजापती पुत्र स्वासरी रमेश ने सनीबार की देर रात अपने घर के बाहर बने पुराने कुए की जगत की पट्ती में रस्सा से फंदा लगा कर फासी लगा ली जिससे उसकी मौत हो गई ग्रामेडों की सूचना पर पहुँची बिमार थाना पुलिस ने मृतक के साव का पंचनामा बरकर पोस्ट माइटम के लिए बेज दिया और आगी की कारवाही शुरू कर दी मृतक के परिवार के पास डेड़ भी गख हैतहार जमीन है जिसके चलते मृतक के परिवार के लोग मजदूरी कर परिवार चला रहे थे जबकि मृतक काफी समय से गले में हुए कैंसर से परिशान था और आर्थिक तंगी के चलते सही से इलाज भी नहीं करा पा रहा था सव का पंचनामा भरकार पोस्ट मार्टम के लिए भेजा जा रहा है और आगी की कारवाही की जा रही है जबकि आत्मात्या करने का कारण बीमारी और आर्थिक तंगी बताया जा रहा है बाकी जो भी तत्य सामने आएंगे उसी हिसाब से कारवाही की जाएगी अमित कुमार की report, मौधदा हा!